Case of major depressive disorder. अब हम एक केस को डिस्कस करेंगे। उस केस की हेल्प से आपको पता चलेगा कि अगर एक क्लाइंट आपके पास आता है तो वो किस किस्म के सिम्टम्स मैनिफेस्ट करता है, किस किस्म की उसकी लाइफ हिस्ट्री हो सकती है, किस किस्म के ट्रॉमास या स्ट्रेसफुल लाइफ एक्सपीरियंसेस वो फेस कर सकता है। ठीक है, यानी एक ऐसे ऐसी बच्ची या बच्चा जो आपके पास आएगा क्लिनिकल सेटिंग में, वो किस किस्म के फ़ीचर्स जो है वो रिफ्लेक्ट करेगा। सो uh, हम एना थॉमसन का केस यहाँ पे जो है वो डिस्कस करेंगे। She was basically 16 years old और वो कौन थी? अफ्रीकन अमेरिकन फीमेल। तो आपने ये जहन में रखना है कि वो अफ्रीकन अमेरिकन फीमेल थी। ठीक है, अब वो इन पेशेंट क्लाइंट थी और वो उसकी मदर जब उसको लेकर आई तो बेसिकली उन्होंने उसको कमरे में देखा था कि उसकी जो रिस्ट है उसमें से ब्लीड कर रहा है। ठीक है, यानी उसके जो रिस्ट है उसके ऊपर कट थे। तो जब उसकी मदर जो है वो उसको लेकर आई तो उन्होंने ये बताया कि जो एना थी उसको वो दूसरे स्कूल के अंदर लेकर आई बिकॉज़ जब उनकी डाइवोर्स हुई तो उन्होंने जो स्कूल था और वो जो स्टेट थी उसको मूव किया, जिसकी वजह से एना ने बताया कि वो एक नए स्कूल में जो है वो मूव कर गई है। ठीक है, अब हुआ क्या कि जब वो नए स्कूल में मूव किया उसने तो वो एक ऐसा स्कूल था जहाँ पर जो रेशियल माइनॉरिटी का स्कूल आप समझ लें, जिस तरह अगर आप अमेरिका की बात करते हैं या यूरोप की बात करते हैं तो वहाँ पे चूँकि एथनिक ग्रुप्स जो हैं वो डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स होते हैं, इसी तरह डिफरेंट रेसेस जो हैं वहाँ पर मौजूद हैं। तो जिस स्कूल में वो गई वहाँ पर अफ्रीकन अमेरिकन जो थी वो रेशियल माइनॉरिटी में आ रहे थे। ठीक है, जिसकी वजह से बहुत से उसको डेरोगेटरी रिमार्क्स जो थे वो वहाँ पर उसने फेस किए। ठीक है, और शी वाज लाइक सेइंग कि वो मोस्टली जो है uh, वो लंच टाइम पे अकेले ही बैठ के लंच करती थी बिकॉज़ uh, जो डेरोगेटरी रिमार्क्स उसको मिलते थे वो उसके वेट के बारे में थे। ठीक है, तो वो बेसिकली शी वाज ओवरवेट, तो जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी फेस करी थी लास्ट थर्टीन मंथ से। तो ये तकरीबन कितना टाइम हो गया, एक साल और एक महीना। ठीक है, तो तकरीबन इतना टाइम जो है वो उसको फेस कर रही है इन सब प्रॉब्लम्स को। अब व्हाट शी वाज सेड कि बेसिकली उसके पेरेंट्स का मैरिटल कॉन्फ्लिक्ट था जिसकी वजह से वो सेपरेट हुए और सेपरेट होने के बाद उसकी मदर ने जो थी वो स्टेट मूव कर ली, जिसकी वजह से वो एना जो थी ना अपने फादर से मिल सकती थी और ना ही अपने थर्टीन ईयर ओल्ड ब्रदर से मिल सकती थी। और ये जो चीज़ थी ये एना के लिए बहुत ज़्यादा ट्रोमेटिक थी क्योंकि वो उनमें से किसी के साथ भी इन कांटेक्ट नहीं थी।
उसकी वजह से हुआ क्या कि जब एना ने स्कूल ज्वाइन किया इन अगस्त, तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो है वो अपने जो स्कूल है उसको वो मिस करना शुरू हो गई, ठीक है। और उसने लास्ट फर्स्ट टू मंथ्स में एटलीस्ट टू वीक्स के लिए उसने बिल्कुल भी स्कूल जो है अटेंड नहीं किया और मोस्टली वो लोनली होती थी घर के अंदर क्योंकि उसकी मदर जो थी वो काम पे जाती थी और she does not have any friends, ठीक है। अब एना का जो मूड था वो पास्ट टू वीक से जो था वो ज़्यादा क्या हुआ, डिप्रेस हो रहा था या ज़्यादा सैडनेस की तरफ जा रहा था, बिकॉज जो थैंक गिविंग का इवेंट होता है उसके अंदर उसको लग रहा था कि इट वॉज इम्पॉसिबल कि वो अपने फादर से या ब्रदर से मीट कर सकेगी, ठीक है। और उसके वजह से क्या हुआ कि उसने कौन सी कंप्लेंट्स या कौन सा जो उसका बिहेवियर था वो मैनिफेस्ट होना शुरू हो गया। लाइक वो उसके अंदर जो एक्टिविटी लेवल था वो डिक्रीज़ हो गया क्योंकि वो सारा दिन घर बैठती थी, टेलीविज़न वॉच कर रही थी, इंटरनेट के ऊपर बैठ बैठ के कोशिश करती थी कि किसी ना किसी से बात हो जाए और इसके साथ साथ उसने बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर दिया और बहुत ज़्यादा सोना शुरू कर दिया। तो अगर आप देखो तो उसकी lack of energy, psychomotor retardation, over eating and hypersomnia जो है वो आपको इसके अंदर नज़र आ रहा है फ्रॉम पास्ट टू वीक्स के अंदर, ठीक है। अब जब साइकेट्रिस्ट ने एना से, चूँकि she was like a in patient थी, तो साइकेट्रिस्ट ने जब उससे उसकी इंजरीज के बारे में पूछा तो उसने कहा कि शी वाज फीलिंग बैड और uh, उसने कहा कि बेसिकली uh, उसने uh, ये इसलिए किया क्योंकि वो ये देखना चाहती थी कि जब वो उसकी डेथ हो तो उसकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो कैसा फील करेंगे जब वो उसके फ्यूनरल पे आएंगे। This was something. And she said कि उसको सर्टन टाइम यूँ फील होता है कि जो सुसाइड uh, करना है वो ज़्यादा बेटर है rather than living rather than living, ठीक है। तो इस किस्म के जो बिहेवियर था uh, वो उसका मैनिफेस्ट हो रहा था और इस किस्म की थॉट्स उसकी मैनिफेस्ट हो रही थी। हाउएवर इंटरेस्टिंगली एना इस चीज़ के ऊपर भी थी कि जो उसने अपना बिहेवियर शो किया, यानी जिसमें उसने उसके अपनी रिस्ट को इंजर किया, बेसिकली वो उसकी एक्चुअल सुसाइडल अटेम्प्ट नहीं थी। उसने सिर्फ इसलिए ये किया था because she wants to see कि उसके जो फ्यूनरल के ऊपर उसकी फैमिली आती है वो किस तरह फील करती है। लेकिन उसकी मदर ने जब देखा and she was like freaked out और वो जो है एना को हॉस्पिटल लेकर आई, ठीक है। और इन सारी चीज़ों के बाद जब साइकेट्रिस्ट ने एना से पूछा कि क्या वो फर्दर कमिट करना चाहेगी सुसाइड, तो she said no. लेकिन डेफिनेटली बीइंग अ साइकेट्रिस्ट he make it sure कि अगर उसको दोबारा से इस किस्म का कभी भी कोई थॉट पैटर्न आए तो उसने फौरी तौर पर हेल्प जो है वो सीक करनी है और फौरी तौर पर किसी ना किसी से बात करनी है। सो, अगर आप इस पूरे केस को देखो तो यू कैन अंडरस्टैंड कि एना की लाइफ के अंदर जो स्ट्रेसफुल इवेंट था वो क्या था कि उसके मैरिटल फादर और पेरेंट्स की जो मैरिटल लाइफ थी वो सीज हुई, उनकी डाइवोर्स हुई और एना जो है वो अपने ब्रदर से और फादर से नहीं मिल सकती थी because she has like a very strong bond with them, but due to her mother divorce she was unable to meet with them. और उसके बाद क्या हुआ कि जो नया स्कूल था वहाँ का जो इन्वायरमेंट था that was not very conducive, जिसकी वजह से एना के अंदर बहुत सारी साइकोलॉजिकल सिम्टम्स आना शुरू हुई जो कि डिप्रेशन से रिलेटेड थी। एंड आफ्टर दैट उसने uh, उसके अंदर सुसाइडैलिटी भी जो थी वो भी एग्जिस्ट करती थी, even she try to attempt suicide. ठीक है, तो इस किस्म का जब आपके सामने केस आएगा तो दैट रिफ्लेक्ट के जो क्लाइंट है उसको मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर है।